बिल्कुल सही पढ़ा आपने, 108 मेगापिक्सल का camera Infinix GT 10 Pro के अंदर दिया गया है, पर इसकी असलियत कुछ और ही है। देखो, अगर आप Infinix GT 10 Pro camera purpose के हिसाब से खरीदने की सोच रहे हो तो ये Camera Samples और वीडियो samples सबसे पहले आपको देख लेने चाहिए, जिसकी मदद से आपको Infinix GT 10 Pro खरीदते समय बहुत ज्यादा मदद होने वाले है। तो चलिए बिना समय गवाए शुरू करते आज का वीडियो। देखिए दोस्तों, Infinix GT 10 Pro के अंदर 108 मेगापिक्सल का मेन camera दिया हुआ है। तो ये कुछ Camera Samples है जो हमने 108 मेगापिक्सल के camera से Infinix GT 10 Pro के लिए है। तो देखिए, Infinix GT 10 Pro camera purpose के हिसाब से बनाया हुआ फोन नहीं है, पर camera इसमें 108 मेगापिक्सल का है तो उसे test करना तो बनता ही। तो ये एक इंडोर कंडीशन में लिया हुआ फोटोग्राफ्स है जो Infinix GT 10 Pro के मेन camera से लिया हुआ फोटोग्राफ्स है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, कलर कैप्चरिंग वगैरह Infinix GT 10 Pro के camera ने ठीक ठाक की है। अब मैं एक बात के तरफ आपका ध्यान यहाँ पे ले जाना चाहूंगा, इस फोटो के अंदर आपको थोड़ा येलो स्टोन ऐड किया हुआ दिखेगा। जी हाँ दोस्तों, ये पॉइंट यहां पे आपको नोट करना पड़ेगा। बाकी अदर्स कलर्स वगैरह ठीक ठाक कैप्चर करने की कोशिश Infinix GT 10 Pro के camera ने की है। थोड़े पंची कलर्स आते हैं तो नो डाउट पंची कलर्स आंखों को हमेशा अच्छे लगते हैं। ये फोटोग्राफ भी देखिए, अब देखिए ये डे लाइट में लिया हुआ फोटोग्राफ है आउटडोर में, और यहाँ पे स्काई का कलर और फोरग्राउंड के कलर के ऊपर ध्यान दीजिए। स्काई को उतना तो नेचुरल रखने की कोशिश Infinix GT 10 Pro के camera ने नहीं की। अब ये फोटोग्राफ देखिए, थोड़ा लो लाइट कंडीशन में था और यहाँ पे ऊपर स्काई का कलर, नीचे फोरग्राउंड का कलर और ये बिल्डिंग का कलर, कलर कैप्चरिंग वगैरह और डिटेलिंग वगैरह एकदम सही से इस फोटो के अंदर Infinix GT 10 Pro के camera ने की है। इस फोटोग्राफ को भी देखिए, ये फोटोग्राफ को अगर मैं जूम करके दिखाऊं तो यहाँ पे भी डिटेलिंग अच्छे से कैप्चर Infinix GT 10 Pro के camera ने की है। अब इस फोटोग्राफ में देखिए, यहाँ पे पेड़ों का कलर, स्काई का कलर और नीचे फोरग्राउंड का कलर वगैरह एकदम सही से कैप्चर किया गया है। तो देखिए, लाइटिंग कंडीशंस के हिसाब से Infinix GT 10 Pro का camera परफॉर्म करता है, ये मैं यहाँ पे कहना चाहूंगा। देखिए, इसके अंदर 2 मेगापिक्सल का मैक्रो camera भी लगा हुआ है, तो मैक्रो शॉट भी मैं आपको यहाँ पे कुछ दिखा देता हूं। देखिए, Infinix GT 10 Pro के मैक्रो शॉट कुछ इस प्रकार से, तो डिटेलिंग वगैरह एकदम सही से मैक्रो शॉट के अंदर Infinix GT 10 Pro के camera ने कैप्चर की है। प्रोसेसिंग वगैरह ठीक ठाक यहाँ पे कैप्चर करा है। इस फोटो के अंदर देखिए दोस्तों, एज डिटेक्शन वगैरह एकदम परफेक्ट मैक्रो शॉट के अंदर Infinix GT 10 Pro के camera ने की है। आप बाकी बैकग्राउंड वगैरह में आप डिटेलिंग वगैरह देख ही पा रहे होंगे। चलिए दोस्तों, कुछ पोर्ट्रेट फोटोग्राफ भी Infinix GT 10 Pro के camera से कैप्चर किए हैं। तो पोर्ट्रेट फोटोग्राफ देखिए Infinix GT 10 Pro के camera से कुछ इस तरीके से कैप्चर किए जाते हैं। तो यहाँ पे सब्जेक्ट के ऊपर डिटेलिंग वगैरह ठीक ठाक है, बाकी बैकग्राउंड ब्लर वगैरह ठीक ठाक यहाँ पे Infinix GT 10 Pro के camera ने की है। ये बैकग्राउंड ब्लर आपको थोड़ा सा अननेचुरल सा लग सकता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, प्रोसेसिंग के वक्त आप इस बैकग्राउंड ब्लर को एडजस्ट कर सकते हो। चलिए दोस्तों, नाइट कंडीशन में भी कुछ photographs Infinix GT 10 Pro के camera से कैप्चर किए। ये कुछ फोटोग्राफ्स है जो नाइट कंडीशन में लिए गए हैं। तो नाइट कंडीशन में यहाँ पे Infinix GT 10 Pro का मेन camera ठीक ठाक जो है वर्क करता है। मैं अगर यहाँ पे जूम करके दिखाऊं तो डिटेलिंग वगैरह बिल्डिंग के ऊपर देखिए सही से कैप्चर करने की कोशिश यहाँ पे की है, पर लाइट सोर्स के ऊपर अगर आप ध्यान दोगे तो Infinix GT 10 Pro के camera ने थोड़ा ओवर एक्सपोज करने की कोशिश यहाँ पे लाइट सोर्स के ऊपर की है। ये सेकंड फोटोग्राफ भी देखिए, अब इसके अंदर कलर्स वगैरह आप देखिए, ये रेड लाइट का कलर वगैरह, बाकी ग्रीन कलर, ये पेड़ का कलर वगैरह रात में ठीक से कैप्चर करने की कोशिश तो की है Infinix GT 10 Pro के कैमरे ने। ऊपर स्काई का कलर, नीचे फोरग्राउंड का कलर भी आप देख ही सकते हो। इस फोटोग्राफ को देखिए, अब इस फोटोग्राफ में थोड़े ज्यादा कलर्स है तो थोड़ा अच्छा आइडिया आपको यहाँ पे आऊंगा। तो देखिए जहां पे लाइटिंग कंडीशन थोड़ी ठीक ठाक है रात के अंदर, उस समय आपको Infinix GT 10 Pro का camera ठीक ठाक वर्क करते हुए दिखाई देगा। इस फोटोग्राफ में भी देखिए, अब देखिए थोड़ा लाइट के ऊपर ओवर एक्सपोज करने की कोशिश Infinix GT 10 Pro का camera रात में तो करता है। चलिए दोस्तों, कुछ अल्ट्रा वाइड शॉट्स भी हमने यहाँ पे Infinix GT 10 Pro के camera से लिए। अल्ट्रा वाइड camera तो स्पेशली दिया नहीं गया है, पर मेन कैमरे के अंदर ही आपको फीचर्स मिलता है अल्ट्रा वाइड camera. तो ये कुछ फोटोग्राफ्स है जो Infinix GT 10 Pro के अल्ट्रा वाइड फीचर का यूज करके लिए हुए। तो देखिए अल्ट्रा वाइड फोटोग्राफ्स भी Infinix GT 10 Pro के camera से ठीक ठाक कैप्चर हुए। यहाँ पे कलर कैप्चरिंग वगैरह एकदम सही से Infinix GT 10 Pro का camera करता है। इस फोटोग्राफ में देखिए दोस्तों, इस फोटोग्राफ में डिटेलिंग और कलर्स वगैरह सही से कैप्चर करने की कोशिश अल्ट्रा वाइड मोड के अंदर Infinix GT 10 Pro का camera करता है। तो बाकी देखिए थोड़े पंची कलर्स तो यहाँ पे आती है, पर punchy colours social media ready होते हैं तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं Infinix GT 10 के कुछ जूम फोटोग्राफ भी, जूम फोटोग्राफ भी हमने यहाँ पे लिए हैं। तो कुछ इस प्रकार के zoom photograph Infinix GT 10 Pro के camera से कैप्चर कर पाओगे। उतनी ज्यादा डिटेलिंग वगैरह आपको जूम फोटोग्राफ्स के अंदर नहीं मिलेगी, पर ठीक ठाक फोटोग्राफ आप जूम करके भी Infinix GT 10 Pro के camera से कर पाओगे। कुछ स्पेशल फीचर भी Infinix GT 10 Pro के camera के अंदर आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। अब यहाँ पे दोस्तों स्काई के ऊपर ध्यान रखिएगा, देखिए स्काई हर फोटो के अंदर चेंज हो रहा है। तो, तो ये स्पेशल फीचर आपको Infinix के फोन के अंदर आजकल मिलता है। तो ये स्पेशल फीचर का इस्तेमाल करके आप stunning social media ready photographs Infinix GT 10 Pro के camera से कैप्चर कर पाओगे। चलिए दोस्तों वीडियो कैप्चर किए हैं हमने Infinix GT 10 Pro के camera से, वो भी आपको यहाँ पे दिखा देते हैं। तो देखिए दोस्तों ये जो वीडियो है ये डे लाइट में लिया हुआ वीडियो है और इसके अंदर स्टेबलाइजेशन ऑन है। जी हाँ, रेयर camera से लिया हुआ ये वीडियो है। तो इसके अंदर कलर कैप्चरिंग वगैरह, डायनामिक रेंज वगैरह, एक्सपोजर वगैरह आप देख पा रहे होगे, ऊपर स्काई, फोरग्राउंड वगैरह ठीक ठाक यहाँ पे एक्सपोजर वगैरह मेंटेन करने की कोशिश Infinix GT 10 Pro का camera कर रहा है। ओवर एक्सपोज वीडियो वगैरह यहाँ पे Infinix GT 10 Pro का camera नहीं दे रहा है, कलर कैप्चरिंग वगैरह और स्टेबलाइजेशन तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का स्टेबलाइजेशन आप रेयर वीडियो में Infinix GT 10 Pro के camera से कैप्चर कर पाओगे। चलिए स्लो मोशन वीडियो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूं। तो Infinix GT 10 Pro के स्लो मोशन शॉट कुछ इस प्रकार के है, तो इस तरीके के स्लो मोशन वीडियोस भी आप Infinix GT 10 Pro के camera से कैप्चर कर पाओगे। अब इसके अंदर देखिए कलर वगैरह सही से कैप्चर करने की कोशिश Infinix GT 10 Pro के camera ने की है। स्काई का कलर, फोरग्राउंड का कलर, बाकी सब्जेक्ट्स का कलर वगैरह ठीक ठाक कैप्चर करने की कोशिश स्लो मोशन में यहाँ पे Infinix GT 10 Pro के camera ने की है। रात के अंदर भी Infinix GT 10 Pro के camera से कैसे वीडियो आप शूट कर पाओगे ये भी देख लीजिए। तो ये रात में लिया हुआ वीडियो है, स्टेबलाइजेशन वगैरह इस वीडियो के अंदर ऑन है, रेयर camera से लिया हुआ वीडियो है। तो देखिए कुछ इस प्रकार के वीडियोस आप रात के अंदर Infinix GT 10 Pro के camera से कैप्चर कर पाओगे। डिटेलिंग उतना ज्यादा खास मुझे यहाँ पे लग नहीं रही है, पर देखिए ठीक ठाक वीडियोग्राफ्स आप Infinix GT 10, अ, Pro के camera से कैप्चर कर पाओगे। ऑब्वियसली ये गेमिंग फोन है यार, camera purpose के हिसाब से लिया हुआ फोन नहीं है। तो कुछ इस प्रकार से वीडियोग्राफ और फोटोग्राफ आप Infinix GT 10 Pro के camera से कैप्चर कर पाओगे। अगर आपके Infinix GT 10 Pro के camera के बारे में कोई भी सवाल हो तो नीचे मुझे कमेंट में जरूर पूछे, मैं हर कमेंट का रिप्लाई करता हूं। और TechBuro के ऊपर अगर आप नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो यार, ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं हमेशा TechBuro के ऊपर आपके लिए लेकर आता रहता हूं। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर कर दो। जय हिंद, वंदे मातरम।